मैं दुर्गेज जैश्वाल मेरे यूट्यूब चैनल एलनिक दुर्गेश में आपका स्वागत है आपको ग्यान भी हो गया होगा या पता हो गया होगा कि सीटेट की ऑनलाइन डेट पांस तार पांच फुरडी 2019 से लेके पांच मार्च 2019 तक है फाम सब्मीट करने का उसके ब होगी और आप पढ़ना भी चाहरे होगे तो पहते समय बहुत सारे प्रश्ण हमारे दिवाद मा जाते हैं क्या पढ़ें कहां से पढ़ें कैसे प्रश्ण आते हैं सीटेट में क्या-क्या पढ़ना चीए क्या-क्या नहीं पढ़ना चीए अच्छा सीटेट पढ़ेंगे तो कितने मार्स आएंगे, क्वालिफाई कितने पर हैं, लेकि इन सब बातों को भी छोड़ दीजिए, हम पुरा सीट्रेट के सिलवस पर भी चर्चा कर लेंगे, और मैं आपको बताऊं कि सीट्रेट किसी भी कोचिंग संसान में, किसी भी कोचिंग के बात करो, किसी की, कुछ एक अध्यापक का, एक अध्यापत, कच्छा के अंदर, किस तरह से भी हैप करेगा, कौन सा इंवार्मेंट बनाएगा, कौन सा सास्कृति मार्म होगी, कौन सा कल्चर होगा, तो उसे के बीच के अगर आप संबन को समझ जाते हैं, जैसे आपने स्कीनर को पढ़ा, फॉलाओ को लीकिनिगों पर कैसे करेंगे, आप चाये BTC हो, चाये B7 हो, या अन्य दो वर्सी प्रसिछण आपने गर लिया हो, दो या 4 वर्सी प्रसिछण लिया हो, तो इस प्रसिछण के दारान, आपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, क्या-क्या विधिया से कि, एक कच्छा में, एक अध्यापत का एक बालक के बीच जो संबंध होता है या संबंध अगर आप किलियर कर लेते हैं तो सीटेट क्वालिफाइग करने साब कोई नहीं रहे सकता और रही बात नोर्स की तो नोर्स वगएरे देखिए यह अपने सब्सक्राइब लेकिन वास्तों ये है भी क्लास चलती ओनुट में वही पढ़ाया जाता है यह आपको पूछए in कहने का मतलब यह हाँगी सीटिट में रट्टा मारके आप सीटिट वॉलिफाइए नहीं कर सकते रट्टा मारने के लिए यूपी टिट है सीटिट के लिए आपका कॉंसेट क्लिए होना कून सब्सक्राइए कि एक अध्यापक का कच्छा के अंदर क्या और होता है अगर यह संबंद आपको सून ना गया यह संबंद आप समझ जाते हैं तो seated आप qualified करने के लिए आपको बस एक ही चीज चाहिए कि बालक से और आपके बीच संबंद अगर यह संबंद आप समझ लेते हैं तो आपको seated qualified करने से कोई नहीं हो सकता कि आप जानते है बाल अनों मिञ्ञान से तीसों होते हैं तीसधे 15 कोशचन सीधे पूछे जाता हैं पंद्र hem के थेरी पूछे जाती है परियावण में भी 30 question होते हैं उसमें भी 15 question परियावण से पुछे आते हैं पंध्र क्या होती कि यह आपका सिच्छा सास्तर होता है लेकिन धो J Coke कर देने 30 268 पर Daha इस इस साफ्त कह बढ़ा होते हैं फिर घणित में भी आते हैं उसमें आपको पध्यासों के द्यास मिल गए थे सेकेंड लेंगे आपको सिच्छा साथ की कुष्चन मिलेंगे और सौल भी करने पड़ेंगे तो कहीं न कहीं एक अच्छी रणी ती और एक अच्छी तयारी के साथ चलेंगे तो मात्र 45 दिन की कड़ी मेहनत से आप सीटेट आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं यह बहुत बड़ी बात नहीं है अब विश्वास नहीं करेंगे मैंने एक दिन भी नहीं पड़ा था लेकिन की विडियोच पड़े हैं आप देख लीजिएगा उसमें से भी एंसीअप 2005 अगर आपको स्वाण में आता है तो आप आसानी से पारिफाई कर जाते हैं फिर भी अगर आप जोनपूर्ट जनपत में हैं तो टीडी का लेकिट के पास आईएगा अनुपम रेस्टोरेंट के हैं और अड्मिशन के लिए आप को जोईन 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 सीट लिखकर वेजना है 630 634 367 इस नंबर में मैसेज करेंगे यहां से आपको बता दी जाएगी कि ऑनलनें क्लास में कैसे आपको अड्मिशन लेना है और यहां से मैं आपको देखिए इसमें सबसे ज़्यादा क्य करेंगे उतना बेहतर आप कमान होगा और जब करेंगे यूपीटेट की तरह सीटेट पाते हैं जबकि सीटेट और यूपीटेट में बहुत बढ़ा आता है कहने के लिए लगता है कि आप एक अध्यापक बनने के लिए क्या आपके अंदर वह सारी चीजी हैं कि एक या कोईलर का बहुत सरार्ति है उसमें आपका भ्याइट कैसा होगा अगर बच्चे को दिशाग ग्यार पढ़ाना अगर आभी घुबोल के अध्यापक है या समाजी भी ग्यार ये अध्यापक है तो बच्चे को मैट कैसे पढ़ाएंगे तो इस तरह के लॉजिकी प्रश् आपको सीटेड़ होने से कोई भी नहीं दोग सकता Ada आपके ऊपर कैसे पढ़ना है कितना पढ़ना है कब पढ़ना है हाँ आप मेरे साथ जुढिए और मैं इस बाक का वरुसार देता हूं आपको आप सीटेड़ आसानी से पालिफाए हो जाएंगे कि C-TET क्वालिफाई करने के लिए जादे चीजे नहीं बसकेवल कॉंसेट क्या करना है मेहनद आपको लिखित के लिए करने हुआ लिखित के लिए पढ़ेंगे तो आपका you पी टेट भी कलिए होता जाएगा यह पहले तो लगता था कि जब से you पी टेट आया यूपी टेट कैसे पास होंगे, अब आया कि सूपर टेट कैसे पास होंगे, तो overall मिला कि अब जो नियुक्ति भी होनी है, सूपर टेट के अदार पर होनी है, इसलिए वो चीजे पढ़ते समय इस बात को विशेज ध्यान देना है, कि आपको यूपी टेट, सीटेट, अच्छ सुपरी 2019, online और offline, दोनों बैसे, दोनों क्लासे मेरी सततरूप से प्रारंब हो जाएंगी, अगर आप चारते हैं, जुलकर पढ़ना मेरे साथ, आपका most welcome है, और हाँ, आप घर से भी त्यारी कर सकते हैं, बिना किसी कोचिंग में दाखिला लिए, मैं आपको पूरी रिनिती बताऊंगा, आप आसानी से qualify हो जाएंगे, अगर ऐसा नहीं है, तो आप practice set, वास्तों में सीटेट के practice set आते हैं, ऐसे नहीं जो market में बेचे जाते हैं, जो भी हालाई में अभी देखेंगे ने, तुरन market मा आ जाएंगे, ऐसे practice set नहीं, आप अपनी practice set देखिएगा, सुबह और साम, इविनिग और मॉर्ने सेट में हमारे आफ्लाइन क्लासे चलेंगी, मैं address बता दो, जोनपुर जोनपत में TD का लेकेट के पास, अनपुर में रेस्टोरेंट के ज़स्ट पकल में, वेद कानुर्ण स्कूल, यहाँ पर मेरी offline क्लास चलेंगी, और online आप कहीं स क्लियर कर लिया, तो आपको सीटेट पास होने से कोई नहीं ने सुकता, अगर आपको मेरी बात असत्त लगती है, तो पूराने जो भी वेक्ती सीटेट क्वालिफाई हो, उनसे चराए पूछ लिएगा कि कोचिंग से पढ़ाय हुआ, कितना कोचिंग कोचिंग पढ़ाय और सीटेट अगर एक बार उत्तुन हो जाते है, यूपिटेट की ज्यादा दिक्कत नहीं है, कि सीटेट साथ साल के लिए वैलिड होता है, जब कि यूपिटेट पांच वर्स के लिए वैलिड होता है, इसलिए आपके सामने सबसे बड़ी जो चराओती है सीटेट, और आपके साथ रहूंगा, और आप ज़रूर कालिफाई करेंगे, तब तक के लिए आप सभी साथ ये को, डेट साथ सो कमने, आप सब तयारी करेंगे, और कुछ बेहतर करने के लिए, मेरे साथ जुड़े है, क्योंकि रेस से गोड़ी रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में इसके साथ जाएं जाएंगार।